बिना किसी दूसरी बात की video शुरू करते हैं। देखिए, 7 दिसंबर को रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी की वेबसाइट पर एक नोटिस अपडेट हुआ था। इस नोटिस में आपको क्या बताया गया था ये आप लोग जानते भी होंगे, नहीं जानते हैं तो ओवरव्यू देता हूँ। देखिए, इस नोटिस में कहा गया था कि आपका जो पीईटी होना है, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट, इस टेस्ट को जनवरी 2023 के फर्स्ट वीक या फिर सेकंड वीक में स्टार्ट कर दिया जाएगा। इसके बारे में बात कही गई थी। जो आपका ग्रुप डी का रिज़ल्ट है इसके रिगार्डिंग कोई बात बोली नहीं गई थी, लेकिन हाँ, एक चीज़ यहाँ से कंफर्म ये होती है कि अगर आपका पीईटी होगा तो ये जो रिज़ल्ट है, ये रिज़ल्ट आने के बाद पीईटी में आपको मिनिमम टू मिनिमम 15 डेज़ दिए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको रिज़ल्ट दिया जा रहा है उसके 2 दिन बाद ही पीईटी के लिए बुला लिया जाएगा, नोटिस दे दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। तो अगर जनवरी फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में आपका पीईटी होना है, स्टार्ट होना है, तो रिज़ल्ट को स्वाभाविक है कि 15 दिसंबर के आसपास आपको मिल जाएगा। तो रिज़ल्ट ये आएगा कब? देखिए, आज मैं video बना रहा हूँ, आज है 11 दिसंबर जब मैं video बना रहा हूँ, इस दिन है संडे। रिज़ल्ट की टाइमिंग वैसे तो मंडे मेरे हिसाब से मैंने जहाँ तक माना था मंडे इवनिंग तक आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा। अगर मंडे में नहीं आता है तो ट्यूसडे में आपको 100% रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। ट्यूसडे का मतलब है थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर। मेरी तरफ से डेट यही है, 12 या 13 दिसंबर में आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा RRC Group D का। बाकी किसी और एग्ज़ाम के अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लेलिस्ट ज़रूर देख लें। कोई भी एग्ज़ाम है उसके लिए ऑल the best. ध्यान रखें अपना। बाय।